कुर्दू पीजी सेमिस्टर फर्स्ट सीची टू नौधर मैं उम्ताव आलम ठीपी कोलेज भी इन नंडग इनवर्सिटी से कि आज कि नशिष्ट में हैं सीची वन कि सीची टू कि फर्स्ट सेमिस्टर का नौहल के सिर्षिले में कुछ बातें करनी हैं पहली किताब है उसमें तौबत नसूह तौबत नसूह नजीर आमत्मा नाविल है नजीर अहमत को नाविल निगारी का अवलीं दर्जा हासित इसमें किसी भी सुभाद की गुंजाईश नहीं कि उनके उस पिस्सों ने उर्दू नाविल के लिए राह हमबार कर दें वकारजीम इस हकीकत की तरफ इशारा करते हुए लिखते हैं यह सही है कि नजीर अहमत के खिस्से इस मख्वूम में नाविल नहीं जो हमने मगरिब से लिया है यह वकारजीम लिखते हैं लेकिन इसमें शुभा नहीं कि नाविल की दाग बेल इन्हीं टिस्सों ने डाली हैं नहीं तोबतुन नसूर् कि एहते शाम हुसाइन नजीर अहमत को उद्दू का पहला नाविल निगार तस्लीम करते हैं और अब पहला नाविल निगार तस्लीम करते हुए अपनी नाय इस तरह से इन अलफाज मजाहिं करें कहते हैं कौमा के अंदर है कि बहुत से नकाद नजीर अहमत को नाविल निगार नहीं मानते लेकिन महज इस्तिलाह का चक्कर है मैं उनकी समाजी बसीरत और तारीखी शौर पर नजर रखकर उन्हें पुर्दू का पहला अहम नाविल निगार तस्लीम करता हूँ ये इहतेशाम हुसैन साथ ने नजीर अहमत के बारे में अपना कौल नतल किया है और ये हकीकत भी है कि हम पन्नी एतिवार से इनके नाविलों पर कितने ही एचिरास करें वो हमें आखिर में हमें तस्लीम करना ही पड़ता है कि उन्होंने उर्दू अदब को ऐसे फॉर्म से यकीनन रूशनास कराया है जो नाविल से करीब से करीब तर है यह सही है कि उनके इप्तिदाई नाविलों में फन की उनकी गिरफ्त बहुत कमजोर नजर आती है उनमें रख्त तसलसल इर्टका का एहसास नहीं मिलता है इससे में पेशाने वाले वाकियात का फनी जवास कम और इसलाही जवास ज्यादे नजर आता है उनके किरदार जादे तर मिसाली है लेकिन इन फनी तोर पर नाकिस नाविलों से भी एहसास उभरता है किस्सा फर्द और माशरे की जिन्दगी में इसलाह का एक मुश्थ जरिया साबित हो सकता और तक्यूल और तक्यूल वो तसब्वर की रंगीनियों के बगैर भी जिन्दगी की सीधी सादी सची हकीकतें भी कहानी की बुनियाद बन सकते नजीद आहमद के फन में ठाहराव के बजाए इतका का एहसास होता है चुनाँचे इतकदाई नाविलों के बाद वाले नाविलों में फन्नी वो तेक्नीकी वख्तगी का एहसास ज्यादे वाज़ तौर पर हमें मिलता है चुनाँचे उनके बाद एक नाविल तौबत नसूह को नकादों ने एक नमाइंदा नाविल करार दिया है यानि उर्दू का पहला नाविल तौबत नसूह को करार दिया गिया है हो सकता है कि टेक्निक के इतिवार से इसमें कुछ खामिया राह पा गई हो लेकिन ऐसी खामियों से शायद ही कोई नाविल पाग हो मजमूह यहतिवार से ये नाविल आने वाले नाविल लिगारों के लिए एक रोशन शमा साबित हुआ तब तौबत नसूह धी उनके दूसरे नाविलों की तरह एक घरेनी नाविल उसका मकसद मौशरे की इसला है मौशरे की बुनिया एकाई खानदान है नजीद अहमद का ख्याल है कि अगर खानदानों की इसलाह बहतर तोर पर हो जाए तो हमारा मौशरा एक मिसाली मौशरा बन सकता है चुनांचे नजीद अहमद ने आवलाद की तर्वियत के लिए इस नाविल में काफी जोर दिया है और इनका ख्याल है कि बच्चों की तर्वियत इप्तिदाई उमर ही में मुम्किन है अगर इप्तिदाई उमर में उसकी ठीक से तर्वियत नहीं हुई उसे ठीक से उसकी देखरेख नहीं हुई तो फिर आगे चलके उसका समालना मुश्किल हो जाए पुख्ता उमर को पहुँच जाने के बाद बच्चों की इसलाह की उमीद कम हो जी नदीद आमद नाबिल के दिबाचे में इसी चीज़ को लिखते हैं कहते हैं कॉमा के अंदर है तर्बियत आवलाद सिर्फ इसी का नाम नहीं है के पाल पोस कर आवलाद को बढ़ा कर दिया जाए रोटी कमाने खाने का हुनर उसको सिखा दिया जाए उनका विया हबरात करा दिया जाए बलके उनके अखलाद की तहजीब उनके मिजाच की इसलाँ उनके आदाद की दुरस्टगी और उनके ख्यालाद वो एतकादाद की तस्हीबी माबाप पर फर्ज है जैसी तरभियत होगी बच्चों की कहने का महासर यह तो उनका अपना कौल है नजीर हमत का जैसी कहने का महासर यह कि जैसी तरभियत होगी बच्चा का मुस्तक्विल उसी तरह से बनेगा और अगर तरभियत ठीक ढंग से नहीं हुई तो बच्चे का फ्यूचर विगड़ भी सकता है खराब भी हो सकता है यह इसी को नजीर हमत ने अपनी अपने उस डिबाचे में पेश किया बच्चों की इसलाह कम सिनी ही में मुम्किन है यानि कम उमर में जब वो तरभियत पधीर होते हैं और बड़े होने पर इसलाह उसकी मुम्किन हो जाती है बड़े होने पर उसकी इसलाह नमुम्किन सी हो जाती है नजीद अपनने तरभियत अवलाद से मुतलिक अपने ख्यालात का इजहार एक ऐसे जोड़े के हालात जिन्दगी पर के पस्मंदर में किया है जो एक तवील उमर गुजर जाने के बाद अपने अवलाद की मधभी वो एक लाकी इसलाह की तरफ तवज्ज़ देते हैं लेकिन वो अपने मकस्द में कामियाब नहीं होते हैं उनकी अवलाद उस वक्त तक मगर्भी तहजीब में रंग रंग चुकी थी लड़की तो किसी तरह राहे रास्त पर आ जाती है लेकिन लड़का ठोकरे खाकर मर जाता है इस नाविल में इस नाविल में कई किरदार हमारे सामने आते हैं अंग्रेजी में नाविल कहिए और उर्दू में नाविल कहिए इस नाविल में कई किरदार हमारे सामने आते हैं लेकिन पूरी कहानी नसूह, कलीम और नईमा के गिर्द घुमती रहती है। नसूह, कलीम और नईमा का बाप। नसूह जब अपनी फुकता उमर के कलीम और नईमा की इसला की कोशिश करता है। तो वो दोनों डटकर इसका मकाबला करता है वे खौफी के साथ वालदायन और इन दोनों बच्चों की कश्मकश में इस नाविल का मौदू है जिसे नदीद अहमद ने बड़ी फन्नी चाबुक दस्ती के साथ पेश बड़े दिल्चस पंदाज में पेश करने की कोशिश की है दे नदीद अहमत ने नसूह को इस नाविल का नसूह को मरकदी करिदार के तोर पर फेश किया है उसकी कोशिशों के बावजूद लड़के राहरास्त पर आते हैं राहरास्थ पर बड़ी कोशिश के बावजूद भी लड़के राहे रास्त पर आते नहीं दिखाई देते हैं तो नसूह महरूमी मायूसी की तस्वीर बन कर रह जाते हैं ऐसी सूरत में नदीर अहमत के साथ साथ हम भी नसूह के लिए अपने दिल में हमदर्दी का जज़बा महसूस करते हैं गर्चे हमें इसके बाद अग्दामार खिलाफ मसलिहत और इनसानी नफसियात के मना की नजर आते हैं कलीम का बाग्याना किरदार नदीर अहमत और उनके जमाने वालों की नजर में यकीनन ना पसंदीदा रहा है रहा होगा लेकिन मौजुदा जमाने का कारी नदीर अहमत के एहसास में बराब की फिद्रत मस्क नहीं हुई थी वालड़ाइन ने कम सिनी ही मैं उसकी अच्छी से अच्छी तरवियत नहीं की जिसकी वजह से वो घलत रास्ते पर लग गया इस तरह कलीम की घलत कारियों में उसके वालड़ाइन भी शरीक हैं कलीम के अंदर गहरत वो हमियत का जजबा आखिर तक मौजूद दिखाई देता है हालात और मुसीबतों और सद्मों की यलगार में उसे जिद्धी बना दिया इसके मजमुई हाला पर नदर रखने वाला कारी इसके लिए अपने दिल में यकीन हमदर्दी महसूस करेगा इस नाविल का पलाड बिल कोई घुमाओ और पेचीदगी नहीं है वाकियात का सोचे समझे मनसूबे के मताबिक आगे बढ़ते रहना आगे बढ़ते हैं लेकिन किस्से के माहौल और फैजा को नाविल दिखार ने कुछ इस तरह पेश किया है कि उस पिस्से को पढ़ते हुए महसूस होता है कि हम किस किस्सा नहीं नाविल पढ़ रहा है और हम पूरी तरह किस्से की शिजा में शरीक होकर खुद उसका एक हिस्सा बन जाते हैं अलबता नाविल का अंजाम किसी कदर गैर फितरी नजर आता है नाविल निगार ने कहानी को जिस अंदाद में खतम किया है वो उनके मक्तब और नके नजर के मताबिक वो यकीन है लेकिन इस अंजाम के मंतकी जवाज पर अहल नजर ने शुभा जाहिर किया है जैसा कि मुहम्मद साबिक नजीर अहमद की नावल निगारी पर तफसरा करते हुए लिखते हैं कि नजीर अहमद के नाविल साफ तोर पर इसलाही ख्यालात क की तरफ इशारा करते हैं वो कहानी बनाते हैं जो उनकी मुसलिहाना पोशिश का नतीजा है फिर उसमें बने हुए किर्दार रख दिये जाते हैं उनको इससी दिल्चस्पी नहीं कि किर्दार क्या चाहता है कि शत्रंज के मुहरों की तरह वो कहानी को इसके पहले से मुकर्र शुदा अंजाम तक पहुंचा देते हैं यह था कौल सादिक का नजीर अहमद से मुतलिक पादिल तप्सरा निगार ने यह बात हैं गालिबन नजीर अहमद के इक्तिदाई नाविलों को सामने रखकर लिखी हैं वरने तवबत नसूर और फसाने मुबतला वगहरें बड़ी हद तक नाविल के जादे तक तकातों को पूरा करते हैं अलबता ये बात अपनी जगह इसी कदर सही है के मकसदियत पर जादे तवज़ देते हैं और इसकी खातित हकीकत का खून करने से दरेख नहीं करते हैं नाविल के मौदूदा मेयारों पर तवबत नसूर को परकने पर इसमें यकीना कुछ कमी नजर आएगी लेकिन किसी फन की विदाई काविशों में फनी पुखतगी तलाश करना फनकार के साथ ज्यादती है नजीद हमद का उर्दू अदब पर ये एहसान है कि उन्होंने उर्दू दास्तान की रिवायत से इनहराब करते हुए उर्दू दास्तान की रिवायत से बगावत करते हुए नाविलों के लिए राह हमवार की और कुछ ऐसे नाबिल नमुना के तौर फर लिखे जो उर्दु अदब में एक नई सिन्फ की संग बुनियाद साबित हुए